हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash यादव। आज जो कमेंट थे कहीं उसी पे काम करना पड़ेगा, देखिए, क्योंकि जो डिमांड है उसी को ध्यान में रखना पड़ेगा। पहली बात तो ये कि जो पूछा गया RSI, कि सर ये RSI क्या है और क्या काम करता है, हमारे लिए यूजफुल कैसे है और कितना यूजफुल है, तो चलिए आज इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी बात और, देखिए आजकल जो वीडियो हैं वो क्या है, लर्निंग के लिए हैं। यहाँ देखिए कोई भी इंटरेस्टिंग चीज़ तो शायद नहीं हो सकती, क्यों? जब लर्निंग होती है तो उसमें इंटरेस्टिंग ऐसा नहीं होता है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश ये करता हूँ कि बहुत ही हल्के फुल्के शब्दों का इस्तेमाल करूँ जो कि ईजीली आपको समझ में आ जाए। मेरा फोकस वही है कि देखिए उन शब्दों का इस्तेमाल करूँ जो आपको समझ में आ जाए, तो इसीलिए मैं ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करता हूँ जो आपको बहुत आराम से समझ में आ जाए। लेकिन वीडियो की लेंथ थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, क्यों? देखिए कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है तो देखिए मैं भी थोड़ा सा तो वीडियो बढ़ सकता है, तो आप कोशिश ये करें कि देखें तो पूरा देखें। क्यों? अगर आप आधा देखेंगे या स्किप कर करके देखेंगे तो देखिए वो प्रॉब्लम आपके लिए ही रहेगी। इससे अच्छा है कि वो वीडियो आप देखें ही ना। क्यों? आधा अधूरा देख के तो फिर कोई फायदा नहीं है। आधा अधूरा तो आप तब देख सकते हैं जब मैं आपको Stocks के नाम बताऊंगा या केवल प्राइस बताऊंगा, तो ठीक है, आपने आगे देख लिया, पीछे देख लिया, ठीक है, जो हो गया ठीक है। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ आप लर्निंग कर रहे हैं, यहाँ आप सीख रहे हैं। बीच में आप स्किप करके करेंगे तो देखिए बीच का पोर्शन हो सकता है इंपॉर्टेंट हो जो छूट जाए, तो इसलिए देखें तो पूरा देखें, उसमें आपको अच्छी तरीके से चीज़ें क्लियर होंगी। फोकस है वो यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख लें, अभी सीख लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, बाद में आपको बहुत फायदेमंद रहेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा वीडियो की लेंथ लंबी हो सकती है। तो ऐसे ही आज का टॉपिक है हमारा RSI। ये देखिए कि इंडिकेटर है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। आप इसको ये ना मान के चलें इससे किसी तरह की कोई कंफर्मेशन होती है कि साहब यहां से ऐसा ही होगा या यहां से नीचे आ गया तो ऐसा ही होगा, इस चीज़ की कंफर्मेशन ये बिल्कुल नहीं देता है। ये केवल आपको एक इंडिकेट, इंडिकेट करता है, वो भी एक टाइम फ्रेम के अंदर, एक ऑसिलेशन के अंदर। तो मेन चीज़ है केवल और केवल इसका इंडिकेशन, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। अब जैसे मैंने आपको पीछे देखिए, अपने ये सब बोर्ड पे आप देख रहे होंगे, लेकिन क्या है, मैं इसको थोड़ा सा पहले बाद में बताऊंगा, क्यों? अगर मैं इसको अभी बताऊंगा तो आपको शायद समझ में वो चीज़ें ना आए। तो अब क्या है, ये हाँ RSI आप देख रहे हैं, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिकेटर, यानी ये केवल जो है स्ट्रेंथ दिखाता है जो उस टाइम पे है, जो आपका टाइम फ्रेम है। आपका टाइम फ्रेम 10 दिन का भी हो सकता है, 20 दिन का हो सकता है, 14 दिन का हो सकता है, वो डिपेंड करता है आप पर कि आपने अपना टाइम फ्रेम क्या रखा है। अब ये वर्क कैसे करता है, देखिए मैंने कहा ना ये एक टाइम फ्रेम के अंदर वर्क करता है और ये यूज करता है एक ऑसिलेटर को। देखिए ऑसिलेटर क्या होता है, मैं आपको एक टाइम फ्रेम यानी एक नंबर्स का एक जो, जैसे ये देखिए आप यहां ज्यादा अच्छे से, ये मान लीजिए मैंने जीरो लिया और ये लिया हंड्रेड, तो इसके बीच में जो हमारा ये घूम रहा है ये हो गया अपना ऑसिलेटर, यानी कि एक टाइम या एक नंबर्स के अंदर ही रहना। तो ये हमारा क्या है, ऑसिलेटर, यानी कि जो हमारा ये RSI है वो उसके अंदर, यानी कि जीरो से लेके सौ के बीच में ही घूम रहा है। लेकिन इसको मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। तो ये क्या है, स्ट्रेंथ अपनी दिखाता है कुल मिला के और इंडिकेट करता है, वही मैंने आपसे कहा। और ये केवल एक मूवमेंट इंडिकेटर है, वही मूवमेंट बताया ना मैंने कि आपका जीरो से सौ के बीच में जो है ये मूवमेंट कर रहा है, तो मूवमेंट इंडिकेट करता है। लेकिन क्या है कि बहुत से लोग मैंने ये देखा है कि इसको पूरी तरीके से वो कहते हैं नहीं यहाँ से अप प्राइस अप हो जाएगा, नहीं यहाँ से प्राइस नीचे, ये अपना नीचे जा रहा है RSI, तो यहाँ से प्राइस नीचे चला जाएगा। देखिए साहब, ऐसे ऐसा कोई भी इससे कंफर्मेशन नहीं मिलता है। ये केवल और केवल उस टाइम पीरियड में जो मार्केट की स्ट्रेंथ है, चाहे वो वीक है चाहे वो स्ट्रांग है, उसी चीज को केवल इंडिकेट करता है। तो ये चीज शायद कोई भी नहीं बताता, सब इसको ये बोलते हैं देखो सब RSI नीचे चला गया है, मार्केट बहुत धराशायी हो गया, ये है वो है, या RSI ऊपर चला गया थोड़ा सा, अरे यहां से सब कुछ अच्छा ही अच्छा है। बिल्कुल नहीं साहब, RSI indicator इस चीज को नहीं बताता है। RSI indicator केवल मार्केट की जो हालत है उस टाइम की वो इंडिकेट करता है। लेकिन इसके साथ और भी बहुत चीजें जुड़ी हुई हैं। आपको candlestick पैटर्न वो भी ध्यान में रखना पड़ेगा। उन दोनों को मिला जुला के तब जाके आप कुछ चीज़ों को कहते हैं वेरीफाई कर सकते हैं, यानी क्लियर कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने RSI से पहले आपको candle स्टिक्स बताई कि उनका क्या क्या और कैसे कैसे यूज है और वो कैसे कैसे और कब बनती हैं। तो देखिए candlestick तो मैं आपको लगभग बता चुका हूं, और फिर भी अगर किसी कैंडल के बारे में आपको पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। उसके बाद इसीलिए आज RSI पे आया, क्यों? जब तक आप कैंडल नहीं सीखते तब तक RSI का कोई मतलब नहीं है। क्यों? RSI और candles ये दोनों मिलके ही कुछ ना कुछ करते हैं। अगर आप केवल और केवल RSI को लेकर चलेंगे तो कोई भी निर्णय आप नहीं ले सकते। क्यों? मैंने कहा ना, ये केवल और केवल एक इंडिकेटर है। जो आपने टाइम बॉन्ड लिया है, यानी जो टाइम फ्रेम आपने सेलेक्ट किया है उसके बीच में मार्केट की हालत क्या है वो बताता है। अब चलिए मैं आपको जो है यही चीज बोर्ड पे बताता हूं कि बोर्ड पे आखिर क्या और कैसे होता है। अब देखिए, मैंने आपको कहा ना कि ऑसिलेटर का काम करता है, यानी कि ये किसी न किसी नंबर्स के बीच में, जैसे हमने मान लिया, मैंने कहा था ना जीरो से सौ, वही चीज हमने देखी यहां एक जीरो और एक सौ, दो लाइनें हमने मार दी ऊपर नीचे, एक ही हो गई हमारी और एक ही हो गई, ये हमारी सौ और ये हमारी हो गई जीरो, यानी कि ये हमारी एक तरह से पूरी मार्केट का टाइम फ्रेम है, एक तरह से टाइम बॉन्ड है कि इतने और इतने के बीच में हमारी मार्केट हमें देखनी है क्या है। अब इसमें क्या होता है, जो बहुत ही खिलाड़ी मजे वो मजे हुए खिलाड़ी, और कुछ होते हैं वो कहते हैं बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव, और कुछ होते हैं डिफेंडर, यानी बहुत आराम से और सोच समझ के खेलते हैं। तो वही चीज़ है इसमें भी। अब हमने क्या किया, जीरो से सौ के बीच में हमने एक लाइन मार दी, ये पचास की, यानी इसका मिडिल हो गया एक तरह से, ये पचास बीच में, यानी जीरो से सौ के बीच में पचास, ये हमने एक लाइन मारी, ये कहीं भी नहीं होती, ये हम अपने हिसाब से ड्रॉ करते हैं, ये आपको कहीं भी मिलेगी नहीं, ये केवल इसलिए कि हम इसका मिडिल देख लें, मिडिल कहाँ पर है। तो भाई जीरो से और सौ के बीच में मिडिल हमारा क्या होता है, पचास, ठीक है। ये केवल समझाने के लिए है, बाकी ये लाइन आपको कहीं नहीं मिलेगी पचास वाली, ना सौ की मिलेगी ना जीरो की मिलेगी। मैं आपको ग्राफ पे भी दिखाऊंगा बाकायदा कि हम RSI कहां पर देखते हैं, जो हमारे ग्राफ होते हैं, ग्राफ पैटर्न्स होते हैं, उनके RSI कहां पर होता है, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा।
तो दोस्तों ये देखिए, ये मैंने एक रैंडमली ग्राफ लिया हुआ है, किसी भी stock का है। तो आप ये देख रहे होंगे, ये जो मैं ग्रीन ग्रीन लाइन से आपको ये दिखा रहा हूँ, ये क्या है, हमारी candles हैं जो रेड और ग्रीन फॉर्म होती हैं, आपको पता ही है सारी, ये तो आप सबको पता है candles जो कलर दो ही होते हैं, या तो ग्रीन होगा या रेड होगा, ठीक है। इसके बाद हम RSI ढूंढ रहे हैं। देखिए मेरे बहुत से भाइयों को RSI का नहीं पता होता कि आखिर ये RSI जो है ग्राफ में होती किस जगह पर है, कहाँ पर हम इसको फाइंड आउट करें। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको वो चीज़ बताऊंगा कि RSI जो है कहाँ पर है। चलिए पहले हम जो है उसको लेते हैं कि RSI एक्चुअली है कहाँ। देखिए ये जो लाइन मैंने आपको खींची, ये ठीक RSI के ऊपर खींच दी। ये जो ग्रीन वाली लाइन आप देख रहे हैं, मैंने ठीक RSI के ऊपर खींची हुई है और हर एक ग्राफ में आपको RSI यहीं पर मिलेगी, ठीक है। अब आपको शायद ये चीज़ कंफर्म हो गई होगी कि RSI एक्चुअली है कहाँ। RSI जो है ये है इस जगह पे, मैंने जहाँ पर आपको ये एरो से मार्क किया है, यानी कि ये वाली लाइन जो है RSI है, जो ब्लैक में आप थिन बहुत ही पतली देख रहे हैं, इसको हम RSI बोलते हैं। अब यही RSI जो है सारे काम करती है, जो मैंने बताया ना कि अकेले इसी को हम सब कुछ नहीं मानते कि यही RSI सब कुछ है। अब यहाँ पर देखिए ये RSI प्लस ये candles, RSI और ये candles, ये मिलकर ही डिसाइड करती हैं कि आखिर हमारे मार्केट की सिचुएशन क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे RSI में कि यहाँ देखिए एक लाइन ऊपर है, एक लाइन नीचे है, उसके बीच में एक लाइन मारी हुई है, उसमें देखिए कहीं ऊपर जा रहा है, कहीं नीचे जा रहा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे हो रहा है। इसका मतलब ये है कि मार्केट की सिचुएशन के हिसाब से ये डाउन और ऊपर जा रहा है। आप देखिए मैं आपको एक पॉइंट दिखाता हूँ, ये पॉइंट देखिए और RSI में ये पॉइंट देखिए, यहाँ RSI देखिए, सॉरी यहाँ candlestick देखिए ऊपर है, यानी कि टॉप बना हुआ है, हाई बना हुआ है। और जहाँ मैंने आपको नीचे RSI पे राउंड मारा, यहाँ पर भी देखिए टॉप है। इसके बाद मार्केट देखिए यहाँ गिरा है तो RSI भी देखिए यहाँ पर नीचे को गया है।
तो ये क्या है कि दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, यानी जैसा candlestick चलती है वैसे ही RSI भी चलती है। तो आपको शायद अब RSI चीज़ समझ में आ गई होगी कि क्या और कैसे। अब एक और मैं आपको इसी में उदाहरण दिखाता हूं। देखिए एक पॉइंट ये है, यहाँ पर ये हाई बना हुआ है, आप देख रहे हैं रेड ऊपर है, और मैं RSI में अगर राउंड मारता हूं तो ये देखिए, सॉरी आपको थोड़ा सा इधर से ये राउंड के अंदर देखिए टॉप थोड़ा सा RSI में बना हुआ है, और यहाँ पर देखिए यहाँ भी आर, अपना candlestick भी टॉप पर है। तो फॉर्मेशन दोनों की लगभग लगभग एक जैसी ही होती है, लेकिन काम दोनों अलग-अलग करते हैं, लेकिन दोनों को एक साथ आपको कंबाइन करना पड़ेगा।
ठीक है, अब हमने ये मिडिल ले लिया। यहां से हमने ये मिडिल इसलिए लगाया, हमारे लिए ये थोड़ी आसानी हो जाएगी कि यहां से मार्केट ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। क्यों? ऐसे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि हम मार्केट को ऊपर और नीचे कैसे माने, तो इसलिए हमने ये मिडिल में एक लाइन खींची है। इससे हमें ये हो गया कि अगर मिडिल के ऊपर जाएगा तो इसका मतलब मार्केट की हालत अच्छी है, और इसके अगर नीचे जाता है तो मार्केट की हालत खराब है। इसलिए हमने ये लाइन लगाई है। बाकी आपको ये लाइन और कहीं मिलेगी नहीं, ये सिर्फ इसलिए आपको समझाने के लिए कि इसके बीच में हम ये कैसे डिसाइड करेंगे कि मार्केट ऊपर कैसे माने और नीचे कैसे माने। अब यह आते हैं, अब मैंने कहा ना कि इसके बाद जो बहुत ही खिलाड़ी होते हैं, ये तो हमारे एंड पॉइंट है एक तरह से, इसके ऊपर नीचे ज़्यादा कुछ नहीं। तो उसमें भी क्या होता है, हम जो है जो एग्रेसिव होते हैं वो ज़्यादा डाउनफॉल में 80 तक मान के चलते हैं, और अपवर्ड में जो है अपना ये सॉरी ये हमारा 30, ठीक है, ये 80 नहीं है 30 है सॉरी। तो ये 30 और 70 एग्रेसिव मान के चलते हैं, यानी बहुत ज़्यादा खिलाड़ी जो बहुत क्विक डिसीजन ले सकते हैं। और 20 और 80 मानते हैं हम, एक हमारे इंडिकेटर हैं कि हम इतना डिफेंडर खेलते हैं, यानी बहुत आराम से खेलते हैं, सोच समझ के खेलते हैं। अब मान लीजिए जो हमारा मार्केट है वो हमने आइडियल हम 14 दिन का मान के चलते हैं, यानी आप देखते हैं ना 14 दिन का टाइम, यानी कि 14 candles. तो 14 candles की क्या पैटर्न है, कि वो रेड में है, ग्रीन में है, क्या है। तो हम आइडियल 14 दिन का एक ग्राफ अपना candles लेके चलते हैं। तो उन 14 दिन में मार्केट कैसा रहा, वो क्या है, इंडिकेटर है। भाई 14 दिन पीछे का जो रहा हम उसी का तो इंडिकेटर देख रहे हैं ना। तो 14 दिन candles कैसी बनी है, ग्रीन बनी है, रेड बनी है, या आधी ग्रीन आधी रेड, तो हम वो पूरे 14 दिन का एक तरह से आइडियल, उसको लोग घटा के 10 दिन भी कर लेते हैं, 20 दिन का भी लेते हैं। यानी आपको पीछे 14 दिन का हिसाब देखना है, पीछे 10 दिन का देखना है या 20 दिन का देखना है, तो ये आपके हाथ में होता है, क्योंकि जब आप चार्ट पे जाएंगे तो वहाँ ये ऑप्शन आपको मिलते हैं कि आप 10 दिन का सिलेक्ट कर सकते हैं, 14 दिन का सिलेक्ट कर सकते हैं या 20 दिन का सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आइडियल जो होता है एक तरह से 14 दिन का ही होता है, यानी कि 2 हफ्ते का।
तो दो हफ्ते जो है आपने देखा कि मार्केट दो हफ्ते से क्या रंग दिखा रहा है, नीचे जा रहा था, ऊपर जा रहा था, क्या कर रहा था, उसी के हिसाब से फिर आगे की हम वो स्ट्रेटेजी बनाते हैं। तो उसी में हम आगे लेके चलते हैं। जैसे अपना कोई stock है, वो इस लाइन को जो हमने कहा था ना, हमने जो मिडिल मारा था, इसके ऊपर जाता है और जो हमने अपना लास्ट पॉइंट रखा था, यानी डिफेंडर वालों ने 80 और एवरेज जो एग्रेसिव थे उन्होंने 70 रखा था, अगर उसको भी क्रॉस करके ऊपर जाता तो इसका मतलब ये हो जाता है कि ओवरसोल्ड मामला है, मार्केट बहुत ज़्यादा बूम में है, मार्केट बहुत ज़्यादा वो कहते हैं एग्रेसिव है, बहुत ज़्यादा हरियाली में है, यानी बायर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, बहुत बाइंग कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ, यानी यहाँ से मार्केट आपका ये एक तरह से ऊपर जा रहा है, लेकिन यहाँ से फिर अब ये यहाँ पर हमारी बाइंग नहीं बनती क्यों, यहाँ से ये रिवर्सल मारेगा। भाई देखिए, आप कोई पत्थर फेंकते हैं ऊपर तो एक हद तक ही ऊपर जाता है, उसके बाद तो फिर उसे नीचे आना ही आना है। वही हाल यहाँ है कि प्राइस एक हद तक ही बढ़ता है, उसके बाद उसको नीचे आना ही आना है। तो वही हुआ। अब यहाँ पर क्या हुआ, ये ओवरसोल्ड मामला हो गया, यानी इस लाइन को जो क्रॉस किया हमने, जो 80 और 70 वाली मारी थी, इस लाइन को क्रॉस कर गया प्राइस। इसका मतलब ये हो गया कि मामला ओवरसोल्ड है, यानी जो चीज मार्केट में जितनी बिकनी चाहिए उससे भी ज्यादा बिक रही है। तो वहां क्या है, फिर ये कंफर्म हो जाता है कि देखिए आप मामला बहुत ज्यादा ऊपर जा रहा है, ये मार्केट नीचे आएगा ही आएगा। वहां से फिर ये रिवर्सल मारता है, फिर अपना देखिए इसको नीचे आया, यहां तक क्या ये नॉर्मल चीजें हैं। आगे इस रेंज में है, इस रेंज में है तो नॉर्मल है, कोई बात नहीं। अब यहां से आया नीचे, ये हमारा है, आ, नीचे का यानी बॉटम बिकवाली, यानी यहां से जैसे नीचे को आया, ये हमारा क्या था, हमने एक पॉइंट माना था, ये बीच में आधा, इससे ऊपर था मार्केट अच्छा था, और जैसे इस लाइन को नीचे क्रॉस करके आया, ये हमारा जो किसी भी stock का ये जो लाइन था, यानी जो ड्रॉ ग्राफ था, वो जैसे ही नीचे आया, इसका मतलब मार्केट में बिकवाली हो गई, यानी कि मार्केट बियरिश हो गया, यानी कि यहां जो है सेलर्स जो है ज्यादा हावी हो गए। तो यहां क्या है, बिकवाली हो गई, मामला ज्यादा बिक गया। अब अगर मान लीजिए हमारा जो नीचे वाला हमने जो पॉइंट माना था 20 और 30 वाला, अगर उसको भी नीचे क्रॉस करके जाता है, इसका मतलब ये है कि मामला जरूरत से ज्यादा नीचे चला गया है, यानी कि जो हमने सोचा था मान लीजिए कि 20 से फिर रिवर्सल मार जाएगा, यानी हमारे 20 का पॉइंट था, हम ये सोच रहे हैं यहां से रिवर्सल हो जाएगा, लेकिन उससे भी और नीचे चला गया, इसका मतलब ये है कि मामला बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है, मामला ज़्यादा खतरनाक है। तो हम ये भी नहीं करेंगे कि हम इस पॉइंट पे buy करें। हमारा जो buy का पॉइंट यानी कि खरीदारी का जो पॉइंट बनता है वो बनता है रिवर्सल का, यानी कि अगर यहां से मार्केट और नीचे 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 जाता है तो हमारा राइट नहीं बनता बाइंग का, हमारा बाइंग का बनता है नीचे से जब ये रिवर्सल मारे, यानी नीचे से ये मामला जब ऊपर घूम जाए तब समझ लो कि हमारा बाइंग का पॉइंट बनता है। हमारा बाइंग का पॉइंट यहां भी नहीं बनता, यहां भी नहीं बनता, और ना ये जब नीचे को आता है तब हमारा बाइंग का पॉइंट बनता है। हमारा पॉइंट बनता है ये जब यहां नीचे आने के बाद रिवर्सल मारता है तब हमारा पॉइंट बनता है बाइंग का, खरीदारी का।
तो ये इंडिकेटर से शायद आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि जो RSI indicator है वो केवल और केवल इंडिकेट करता है, वो आपको ये चीज़ें बिल्कुल नहीं बताता कि आपको यहाँ sell करना है, आपको यहाँ परचेज करना है। वो केवल आपको इंडिकेट करता है कि आपके मार्केट में कितनी मजबूती है या कितना कमजोर है, केवल इतना इंडिकेट करता है। लेकिन हमारे बहुत से भाई तो RSI को ही सब कुछ मान के चलते हैं, ऐसा नहीं है। RSI अकेला कुछ भी नहीं करता है। RSI के साथ आपकी candlestick हैं और वो जो और ये मिलके उसके बाद जो है एक आध इंडिकेटर और भी है। देखिए मैं आपको टाइम टू टाइम बताऊंगा आपको, ये दो तीन इंडिकेटर मिलने के बाद जब कोई निर्णय निकलता है तब जाके आपका RSI का सही यूज होता है। अगर आप ये कहें कि केवल और केवल RSI से हम मार्केट का पूरा अंदाजा लगा लें कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा, यहाँ से नीचे जाएगा, तो सब ये तो, तो सरासर गलत है, ये ऐसे नहीं होता है। लेकिन ये बात है समझने की कि कौन कितना समझता है। तो ये है सब देखिए RSI का मामला जो भी था मैंने आपको अपने शब्दों में समझाने की कोशिश की। फिर भी अगर आपको कहीं भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। और बाकी फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। नमस्कार।